So hello everyone, welcome back to your channel. Well आज इस वीडियो के अंदर अब हम शुरू कर रहे हैं technical analysis को समझना। अब ये टेक्निकल्स होते क्या है, आपने सुना होगा कि भाई दो तरीके से लोग एनालाइज करते हैं कि हमें किसी stock में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना। पहली चीज देखी जाती है फंडामेंटल्स, जिसके अंदर हम कई सारे रेशियोज देखते हैं। हम देखते हैं कि कंपनी किस तरीके से रेवेन्यूज अर्न कर रही है, प्रॉफिट्स अर्न कर रही है, उसके कैश फ्लोज कैसे चल रहे हैं, उसकी लाइबिलिटीज क्या है। हम कई सारी चीज़ें एनालाइज करते हैं, वो सब जाता है फंडामेंटल एनालिसिस में। और रेशियोज की जैसे मैंने बात करी, P ratio, PB ratio, debt to equity ratio, current ratio, ऐसे बहुत सारे रेशियोज होते हैं। तो जब रेशियोज की और फाइनेंशियल्स की एनालिसिस होती है तो उसे बोला जाता है फंडामेंटल एनालिसिस। बट अब जब बात आती है कि भाई आपने कई सारे ट्रेडर्स को सुना होगा कि मुझे stock के फंडामेंटल से कोई लेना देना नहीं है। आपने ट्रेडर्स को यह भी बोलते सुना होगा कि मैंने फंडामेंटल्स देखे ही नहीं थे, मुझे इस stock में प्रॉफिट हुआ क्योंकि मैंने सिर्फ टेक्निकल्स देखते हुए इसमें इन्वेस्ट कर दिया था। तो अभी मैं सिर्फ इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूं। और जब हम trading करते हैं तो जब trade कर रहे हो आप, trading कई तरीके की trading हो सकती है। वो इंट्राडे में trade हो सकता है, मतलब एक ही दिन में खरीदना, एक ही दिन में बेचना। इंट्राडे के अंदर लोग ऑप्शंस में भी trade करते हैं, फ्यूचर्स में भी trade करते हैं, फ्यूचर्स के अंदर पोजिशनल trade भी करते हैं, ऑप्शंस के अंदर भी पोजिशनल trade करते हैं। तो ये जो भी trading हो रही है, ये trading क्या देखकर करी जाती है, इसकी स्टडी को बोला जाएगा technical analysis. अब टेक्निकल बोलने में टेक्निकल लग रहा है, लग रहा होगा कितना कॉम्प्लिकेटेड है, बट हमारा काम क्या है कि हम उसी कॉम्प्लिकेटेड चीज को इतनी आसानी से समझाएं कि अगर आज कोई सिक्स क्लास में बच्चा भी है वो भी समझ पाए कि ये technical analysis होती क्या है, राइट।
हम्म। होता क्या है? यस सर।
तो अब सबसे पहली बात, जब हम टेक्निकल्स की बात करते हैं आज की डेट में, जब आप Demat Account खुलवा लेंगे, अगर आप Stock Market में नए, आपके पास Demat Account नहीं है, आप फ्री में जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप किसी भी ब्रोकर को चूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर पॉइंट क्या आता है, जब आप अपना Demat Account खुलवा लेते हैं तो फिर इस तरफ आपको दिखता है कि भाई आप कोई भी stock ऐड कर सकते हो, या फिर अगर कोई इंडेक्स में आप trade करते हो, जैसे निफ्टी का चार्ट खुला है तो निफ्टी को आप ऐड कर सकते हो। अगर आप निफ्टी, बैंक निफ्टी नाम सुना होगा आपने, तो अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करते हो तो ये निफ्टी का चार्ट है। तो technical analysis में सबसे पहली चीज आती है चार्ट को रीड करना। इस चार्ट को रीड कैसे किया जाता है, ये चार्ट मुझे बता क्या रहा है, और इस चार्ट के बेसिस पर मैं एंट्री और एग्जिट कैसे प्लान कर सकता हूं। अगर ये किसी stock का चार्ट होता तो मुझे इसे कब खरीदना चाहिए, और क्या ये बहुत ज्यादा बढ़ गया है, क्या यहां से प्राइस गिर सकता है तो मुझे बेच देना चाहिए। तो stock के अंदर क्या होता है, जब आप stock की किसी की डिलीवरी लेते हो तो आप उसे तभी बेच सकते हो जब आपके पास वो stock हो। जैसे आप एक प्रॉपर्टी को तभी बेच सकते हो जब आपने वो प्रॉपर्टी खरीदी हुई हो।
खरीद रखी हो।
बट trading के अंदर क्या होता है, भाई मुझे लग रहा है प्रॉपर्टी के रेट गिरने वाले हैं, एग्जाम्पल गिर जाएंगे, तो अगर मुझे लगता है किसी न्यूज की वजह से प्रॉपर्टी के रेट गिर जाएंगे तो मैंने, अब देखो मैंने खरीदा तो हुआ नहीं था तो मैं बेच कैसे सकता हूँ? मैं बेच नहीं सकता ना। और अगर मैं आज बेच दूं और उसके बाद प्रॉपर्टी का रेट और कम हो जाए, मैं फिर जाके फिर खरीद लूं। इसे ऐसे समझो कि आज आपके पास एक प्रॉपर्टी एक करोड़ की, और एक करोड़ की प्रॉपर्टी को आप बेचना चाहते हो, आज उसके एक के दो करोड़ रुपए रेट मिल रहे हैं, तो आपको एक करोड़ का मुनाफा हो रहा है, क्योंकि आपके पास प्रॉपर्टी थी।
बिल्कुल सर। हम्म।
पर अब आपको लग रहा है यार इसके रेट ना डेढ़ करोड़ रह जाएंगे, प्रॉपर्टी का रेट कम होने वाला है, तो आपके पास है तो आपने दो करोड़ की चीज आज बेच दी, और जब डेढ़ करोड़ का रेट आ गया फिर से आपने वो चीज खरीद ली, तो आपने बीच में पचास लाख कमा भी लिए और आपके पास वो चीज है भी।
कम हो रहे हैं, कम होने वाला है। पहले बेच के बाद में खरीद के।
यस, तो आपने पहले दो करोड़ में बेच दी थी और फिर खरीद ली। अब इनिशियली आपके पास थी, यहाँ पर एग्जांपल लिया, बट trading में क्या होता है, trading में वो प्रॉपर्टी होती ही नहीं है आपके पास। आप सीधा दो करोड़ का शॉर्ट मारते हो, और जब शॉर्ट, इसे बोलते हैं सेल करने को बोलते हैं शॉर्ट करना। आपने शॉर्ट किया और अगर वो डेढ़ करोड़ की चीज रह गई तो पचास लाख का प्रॉफिट हो गया।
प्रॉफिट हो गया।
तो trading के अंदर हमें खरीदने और बेचने की एक्चुअल में जरूरत नहीं होती, फिजिकल डिलीवरी लेने की जरूरत नहीं होती। आप कोई stock या कोई इंडेक्स को आप शॉर्ट कर सकते हो, आप लॉन्ग कर सकते हो। लॉन्ग का मतलब होता है खरीदना।
खरीदना।
तो यहां तक अभी मैंने बताया आपको टेक्निकल्स के अंदर जो टेक्निकल टर्म्स दिए हैं। कभी भी आप सुनो कि मैं किसी पोजीशन में लॉन्ग हूं, कोई आपको बोले कि मैं किसी पोजीशन में लॉन्ग हूं, तो इसका मतलब क्या है कि उसने उसे खरीद रखा है, या उसे फायदा तब होगा जब उसका प्राइस बढ़ेगा।
खरीद रखा है, बढ़ेगा,
और किसी ने बोला कि भाई मैंने इस stock को शॉर्ट कर रखा है, मैंने अडानी को शॉर्ट कर रखा है, मैंने रिलायंस को शॉर्ट कर रखा है, तो शॉर्ट करने का मतलब क्या हुआ, उसको फायदा तब होगा जब प्राइस गिरेगा।
गिरेगा।
ठीक है, तो यहाँ पे गिरना बढ़ना समझ आ गया। अब जब हम इस चार्ट को देखते हैं तो चार्ट के अंदर देखो ये कैंडल्स होती हैं। अभी हम कैंडल स्टिक्स के क्या-क्या पैटर्न्स होते हैं और इन्हें कैसे trade करते हैं ये हम अलग से सीखेंगे आने वाले एपिसोड्स में। तो जब आप कैंडल्स को देखते हो तो कैंडल्स के अंदर ना चार चीजें होती हैं। अभी हम फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, आप कोई भी टाइम फ्रेम पर आ सकते हो, तो टाइम फ्रेम की भी हमें बात करनी थी।
बात करनी है अभी।
तो अभी मान लीजिए बड़ी सी एक कैंडल है, ये ग्रीन कैंडल है, साफ दिख रहा है ग्रीन कैंडल है, हरे रंग की कोई चीज दिख रही है, तो इसे कैंडल बोलते हैं।
हरे रंग की कोई चीज़ दिख रही है।
अब नए लोग जो हैं इन्हें समझाना जरूरी है कि इसमें चार चीजें होती हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये देखो ये जो लिखा हुआ ऊपर, तो जब भी हम ये अपना कर्सर मूव कर रहे हैं, ये मैं इस कैंडल पे ले गया, तो ये इस कैंडल की मुझे चार चीजें दिखा रहा है। ये पहली चीज दिखा रहा है ओपन, फिर दिखा रहा है हाई, फिर दिखा रहा है लो, फिर दिखा रहा है क्लोज। अगर मैं इस कैंडल पे रखता हूँ तो अगर इस कैंडल का हम देखें ओपन प्राइस था 21,904, उसके बाद हाई कहां तक गई, 21,927 तक गई। उसका लो क्या था, 21,904 का लो था, और जो क्लोज हुआ प्राइस वो हुआ 21,927 पर।
सेवन पर।
ठीक है, तो ये चार चीजें कैसे दिखेंगी? कभी भी हरे कलर की कैंडल होती है तो वो नीचे से शुरू होती है, ध्यान रखने की जरूरत है।
जब वो प्राइस शुरू हुआ होगा, वो नीचे से शुरू हुआ होगा। रेड में उल्टा है, रेड में प्राइस ऊपर से शुरू हुआ होगा और वो नीचे गया होगा। तो यहाँ पर प्राइस यहाँ से शुरू हुआ था और ये बढ़ते बढ़ते, अगर आप इस यहाँ पर एक चीज का ध्यान दो, इस कैंडल के नीचे कोई डंडी नहीं है, डंडी को विक बोलते हैं या शेडो बोलते हैं। तो नीचे कोई डंडी नहीं है, जैसे इस कैंडल में आपको डंडी सी दिख रही है, इधर दिख रही है आपको एक विक दिख रही है, इधर आपको विक दिख रही है, बट इधर कोई विक नहीं है। तो जब कोई कैंडल की कोई विक ही नहीं होती है ना, तो इसका मतलब क्या होता है, जहां से प्राइस ओपन हुआ वही उसका लो है, उससे नीचे नहीं गया।
लो है।
बट अगर हम इस कैंडल की बात करें, ये भी ग्रीन है, बट यहां पर ओपन प्राइस और लो प्राइस में फर्क है। यहां पे ओपन हुई 21,858 पर, बट इसका जो लो है वो 21,852 का है।
फिफ्टी टू का।
तो क्योंकि प्राइस थोड़ा नीचे तक गया था, विक थी, और फिर वो ऊपर आ गया, ठीक है।
जो उसकी विक थी।
तो ये जो हम कैंडल की बात कर रहे हैं, ये एक स्ट्रॉन्ग कैंडल हो गई क्योंकि इसने जहां से ओपन हुआ वहां से भागती चली गई, नीचे आई ही नहीं। ओके, और अगर आप देखोगे इसके हाई और क्लोज में भी ज्यादा फर्क नहीं है। अगर हम इसका हाई देखें तो 21,927 का है इसका हाई, बट उसमें बस 0.30 एक्स्ट्रा है, और क्लोज 21,927 का ही है। तो ऐसी कैंडल जिसके अंदर हाई भी ऑलमोस्ट क्लोज ही है, जहां पर खत्म हुई, जहां पे खत्म हुई तो वहां पर ही उसका क्लोज आ गया।
खत्म हुई है।
तो ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल होती है। जब हम इसे कैंडलस्टिक पैटर्न्स में समझेंगे तो इसका सिग्निफिकेंस, अगर ये चार्ट के बॉटम पे बन जाए और कोई रेड कैंडल को ये खा जाए तो फिर हम इसे स्ट्रॉन्ग मारूबुजू कैंडल बोलते हैं।
मार, स्ट्रॉन्ग मारूबुजू कैंडल.
मारूबुजू कैंडल। तो मारूबुजू का मतलब क्या है? एक स्ट्रेंथ, एक स्ट्रॉन्गनेस। तो जो ये स्ट्रेंथ है ये चार्ट के बॉटम पे जब बनेगी तब इसे मारूबुजू बोलेंगे।
Okay sir.
Okay, यहां पर अभी इसका सिग्निफिकेंस जो है, बस मैं नाम बता रहा हूं क्योंकि अब हम technical analysis सीख रहे हैं तो जरूरी है, बट वो तब क्या करेगा, अभी इसका सिग्निफिकेंस क्या है, बहुत फर्क है दोनों चीजों में। तो अभी के लिए मैं सिर्फ कैंडल बता रहा हूं, मैं अभी चार्ट पैटर्न नहीं सिखा रहा, सॉरी कैंडल, कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं सिखा रहा। तो ये कैंडल हुई। इसी तरीके से जो लो कैंडल होती है, कैंडल हमेशा चार ही चीजें बताएगी, बट जब इस कैंडल की बात करते हैं तो ये ओपन यहां से हुई होगी, ये क्लोज यहाँ पे हुई, इसका हल्का सा नीचे लो था और इसका हाई यहाँ तक था। बट ये रेड कलर की कैंडल है, मतलब प्राइस ऊपर से नीचे गया है।
नीचे गिरा है।
ओके, बट कभी कभी आपको इस तरीके की कैंडल्स मिलती हैं। अब इसमें तो ना आपको ऊपर कुछ दिख रहा ना नीचे दिख रहा, बट जस्ट ये आपको दिख रहा है, चलो रेड कलर की, कभी कभी आपको ब्लैक कलर की भी दिख सकती है।
नहीं, नीचे कुछ दिख रहा है।
तो इसका मतलब क्या होता है, जहां से प्राइस ओपन हुआ वहीं पे क्लोज हो गया, तो इसकी कोई बॉडी नहीं है।
ओके।
जहां पे ओपन हुआ वहीं क्लोज हो गया, बट बीच में पांच मिनट के टाइम ड्यूरेशन के अंदर, जिस भी टाइम ड्यूरेशन में आप देख रहे हो, प्राइस नीचे तक गया था, उसने कुछ लो बनाया था, और प्राइस ऊपर तक गया था, उसने कुछ हाई बनाया था, बट जहां शुरू हुआ वहीं खत्म हो गया।
वहीं पे क्लोज हो गया।
इसलिए इसे बोलते हैं कि ये जो कैंडल है ये, अब आप इसको, हम इसका नाम दे सकते हैं, तो बेसिकली इसे डोजी बोलते हैं, बट डोजी कहाँ बन रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। डोजी बोलते हैं।
तो कभी भी चार्ट पैटर्न को जब आप समझेंगे, चाहे आप सिंगल कैंडल स्टिक को समझेंगे, उसका सिग्निफिकेंस सिर्फ तब होता है जब वो चार्ट के टॉप या बॉटम पे बनती है। तो चार्ट का टॉप यहां पर डोजी बनती तो इसका इंपॉर्टेंस अलग था, ठीक है, अलग होता।
बॉटम में बनती है। सिग्निफिकेंस अलग होती।
बट हमें अब जब देखना चाहिए, अब हम आ जाते हैं टाइम फ्रेम पर। ये टाइम फ्रेम्स जो हैं ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, डिपेंड करता है कि आप कितने लॉन्ग टर्म के लिए ट्रेड कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो। सो जो हम इस पांच मिनट के टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं, ये बेसिकली उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो शॉर्ट टर्म में ट्रेड कर रहे हैं। इंट्राडे के अंदर भी वो पूरा दिन की ट्रेड नहीं कर रहे, उन्हें पंद्रह मिनट आधे घंटे के अंदर कुछ मोमेंटम कैच करना है, पैसा कमाना है या स्टॉप लॉस खाना है और बाहर निकलना है।
मतलब जो उनकी ड्यूरेशन है सर ट्रेड की।
ड्यूरेशन बहुत कम है, ये ड्यूरेशन बढ़ सकती है।
ओके। ओके।
अगर आप किसी बड़े टाइम फ्रेम पर देखते हैं चार्ट को तो वो आपके लिए ज्यादा बेटर होता है। बड़ा टाइम फ्रेम जैसे एक कैंडल एक दिन का बताया, अब ये ये पांच मिनट के अंदर क्या हुआ, ये कैंडल ये बता रही थी। अगर हम डेली टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे तो कैंडल क्या बताएगी कि पूरे दिन में क्या हुआ, राइट।
दिन में क्या हुआ है?
तो अब ये देखिए, अब ये कैंडल कितनी बड़ी हो गई। अब ये, ये जो बड़ी बड़ी कैंडल्स दिख रही हैं, ये अब इसमें क्या बताती है, जब भी आप चार्ट देखते हो तो चार्ट में हमेशा दो चीजें होती हैं। आपके चार्ट, चार्ट के राइट हैंड साइड में हमेशा प्राइस होगा, है ना, ये आपका प्राइस है, और नीचे होता है टाइम।
ओके ओके सर। जो आपकी डेट है।
अभी यहाँ पर डेट्स हो गई, अगर आप इसे छोटा टाइम फ्रेम ले रहे थे तो यहाँ पे टाइम आ जाएगा, है ना।
टाइम आ जाएगा और स्पेसिफिक हो जाएगा वो।
आप यहाँ पे देख रहे हो ढाई बजे, दो चालीस पे, दो पचास पे, दस दस मिनट का आगे टाइम फ्रेम दिख रहा है। और इसे आप चाहे तो वन मिनट तक कर सकते हो, तो आप एक एक मिनट के अंदर क्या मूवमेंट आ रही है प्राइस की वो तक ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। बट ये तो बिल्कुल स्कैल्पर्स के लिए हो जाता है। अब स्कैल्पर्स कौन होते हैं? स्कैल्पर्स वो लोग होते हैं जिन्हें बहुत छोटे टाइम फ्रेम के अंदर, मतलब वो विद इन दो चार पाँच दस मिनट के अंदर ट्रेड ले रहे हैं, पोजीशन ले रहे हैं और पोजीशन काट रहे हैं।
Quick entry and quick exit.
Quick entry and quick exit, बिल्कुल ठीक बोला आपने। तो वो हो जाता है स्कैल्पर्स के लिए। बट जो पोजिशनल ट्रेडिंग्स करते हैं या फिर इन्वेस्टिंग करते हैं लॉन्गर टाइम फ्रेम पे, इन्वेस्टमेंट का मतलब बेसिकली देखो हमारी सरकार भी क्या बोलती है उसे समझिए। सरकार बोलती है कि जब आप एक साल से ऊपर किसी stock को होल्ड कर लेते हैं और उस पर प्रॉफिट आता है तो हम आपसे long term capital gain टैक्स लेंगे।
Gains tax लेंगे।
तो हम ये मान के चल रहे हैं आपने इन्वेस्टमेंट करी हुई थी, बट अगर एक साल से कम का ड्यूरेशन है तो हम उसे शॉर्ट टर्म में मानेंगे। अब शॉर्ट टर्म का टैक्स स्लैब अलग है, ठीक है, वो थोड़ा सा ज़्यादा है, तो लॉन्ग टर्म में दस परसेंट लगता है, शॉर्ट टर्म में पंद्रह परसेंट लगता है Stocks में। बट जब आप ट्रेडिंग करते हो तो ट्रेडिंग बेसिकली आपकी एक बिजनेस इनकम होती है, और वो आपके एज पर द आपकी आईटीआर जिस हिसाब से आप भरते हो, जो भी आपका टैक्स स्लैब आ रहा है उसके हिसाब से आपको टैक्स देना होता है।
यस।
जब आप एक साल से कम के टाइम फ्रेम पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, वो एक इन्वेस्टमेंट हो सकती है कई लोगों के लिए क्योंकि उन्होंने बेच दिया, बट ज्यादातर लोग एक साल से कम के ड्यूरेशन को ट्रेडिंग ही समझते हैं। तो आप Stocks के अंदर भी हो सकता है आप ट्रेडिंग कर रहे हो, आपका माइंडसेट क्या है बिल्कुल क्लियरली पता होना चाहिए।
ओके।
ज्यादातर जो मैं इन्वेस्टर से मिलता हूँ उनका क्या होता है विजन कि भाई मैंने खरीद लिया, जैसे वॉरेन बफे कहते हैं मैं कभी किसी stock को खरीदता हूँ तो मेरा फेवरेट होल्डिंग टाइम पीरियड क्या है, फॉरएवर।
फॉरएवर।
अगर मैंने खरीद लिया तो मैं इसे रखूंगा, बेचूंगा नहीं, ठीक है।
बेचूंगा नहीं उसको।
अब अगर हम अगेन डेली टाइम फ्रेम पर जाते हैं तो डेली टाइम फ्रेम की कैंडल्स एक सिग्निफिकेंट मूव दर्शाती हैं और यहाँ पर कैंडलस्टिक पैटर्न सबसे बढ़िया काम करते हैं, क्योंकि ये कुछ बताने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर भी जैसे हमने कैंडल्स को समझा था, जैसे यहाँ पर आपको एक डोजी टाइप की कैंडल दिख रही है, जो हमने डोजी डोजी बात करी, ठीक है, यहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग
जिसमें हमने बात करी सर बॉडी कम है जिन कैंडल्स में।
बॉडी कम है, जहाँ पे बॉडी बड़ी है इसका मतलब है यहाँ पे बहुत बड़ी सेलिंग आई है, है ना।
हम्म।
इसी तरीके से अगर आपको एक स्ट्रॉन्ग अप मूव दिख रहा है तो वो ग्रीन कैंडल बता रही है कि स्ट्रॉन्ग अप मूव आया है।
ग्रीन कैंडल बता रही है।
तो अभी तक हमने मूव की बात समझी, अभी हमने कैंडल्स की बात समझी कि कैंडल्स क्या होते हैं। अब अगर आप ध्यान से देखो तो जैसे हमने टाइम फ्रेम देखा था, टाइम फ्रेम के जस्ट आगे हमें क्या मिल जाता है, हमें मिल जाते हैं अलग-अलग तरीके के चार्ट को देखने का तरीका। जैसे अभी तो हम कैंडल्स के हिसाब से देख रहे थे कि एक एक कैंडल क्या बता रही है, हर पाँच मिनट, हर पंद्रह मिनट या हर दिन की एक कैंडल, एक टाइम फ्रेम की कैंडल हमें क्या बता रही है।
क्या सिग्निफिकेंस है उसकी?
बट चार्ट को देखने के लिए आप लाइन चार्ट भी यूज कर सकते हो। तो वो था कैंडल स्टिक चार्ट, इससे बोलेंगे लाइन चार्ट।
ओके।
ये सिंपल चार्ट हो जाता है, ये सिंपली लाइंस बता रही है कि प्राइस कहाँ जा रहा है।
ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है।
तो बेसिकली हर चार्ट क्या बताने की कोशिश करेगा। देखो हमेशा हमने मैथमेटिक्स भी जब स्कूल में पढ़ी तो आपने ज़्यादा पढ़ी होगी, मैंने थोड़ी कम पढ़ी थी, ठीक है। कहने का मतलब ये है मेरा इंटरेस्ट बहुत कम होता था मैथमेटिक्स में, और पढ़ा हम सब नहीं है। तो हमने देखा कि भाई हम जब चार्ट स्टडी कर रहे थे तो उसमें हम दो एक्सेस पढ़ते थे, एक एक्स एक्सेस एक वाई एक्सेस।
Y axis
सो अगर हम यहाँ पर भी देखें उसी तरीके से एक हॉरिजॉन्टल एक्सेस हो गई, एक वर्टिकल एक्सेस हो गई। हमने बोला यहाँ पे वर्टिकल एक्सेस पे हमें प्राइस दिख रहा है, तो इस टाइम से लेके इस टाइम तक प्राइस ऊपर गया है, ये हमें लाइन चार्ट में भी दिखता है। कई लोग लाइन चार्ट को भी प्रेफर करते हैं, बट अब यहां से कमाल की बात क्या आती है, पूरी दुनिया वैसे तो ज्यादातर लोग 98% लोग तो सिर्फ कैंडलस्टिक charts को देखते हैं। उसमें से फिर ये देखो तरीके बहुत सारे हैं, कोई कुछ लोग बार्स देखते हैं, ये बार्स देखो किस तरीके से दिख रही है। कई सारे लोग क्या देखते हैं, ये हैकन आशी चार्ट देखते हैं। अब ये कैंडल्स नहीं है, ये गलती लोगों को नहीं करनी चाहिए। ये हैकन आशी बिल्कुल ही अलग चीज है। अब इसमें और उसमें क्या फर्क है, जब आप यहां पर देखेंगे तो ग्रीन जब बन रहा है तो ग्रीन बनता चला जा रहा है, बीच में बस एक आधा आपको रेड दिख रहा है, है ना। बट जब रेड आ रहा है तो फिर रेड कॉन्टिन्यूस रेड आ रहा है, है ना। तो ये जो चीज है ये भी लोगों को अगर समझ आ गई तो काफी जबरदस्त चार्ट को देखने का एक नया तरीका है। तो इसे बोलते हैं हैकन आशी चार्ट। अब इसके ऊपर अगर लोग डिमांड करेंगे तो हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, बट इसके अंदर क्या होता है, प्राइस स्मूथ हो जाता है। तो इसमें अब मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। अब आप यहाँ पे मैं यहां से हम क्या कर सकते हैं, हम एक ही चार्ट में हम यहाँ पर क्या इस चार्ट को डिवाइड कर सकते हैं, मैं स्प्लिट कर सकता हूँ।
side by side.
तो मैं साइड बाय साइड यहाँ पर लगा देता हूँ कैंडल चार्ट, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम पर लगाया, ये देखो कैंडल्स। अब इसके अंदर क्या होता है, गैप्स फिल हो जाते हैं। तो अब देखिए हमने है ना एक तरफ तो लगा दिया कैंडल स्टिक चार्ट, ये डेली टाइम फ्रेम पर है और ये भी डेली टाइम फ्रेम पर है। बट अगर आप यहां पर देखोगे तो यहां पर आपको गैप्स दिख रहे हैं कैंडल्स के अंदर, यहां पर कोई गैप नहीं है। तो गैप अप क्या होता है, गैप अप का मतलब होता है प्राइस जहां पर था अगले दिन मार्केट खुली और वो सीधा ऊपर खुल गई।
तो इसे बोलते हैं गैप अप। और अगले दिन अगर मार्केट सीधा नीचे खुली, गैप डाउन, तो अगले दिन एक सिग्निफिकेंट अगर मूव आ जाता है तो वो गैप अप कहलाता है।
तो गैप डाउन।
कैंडल सिक्स में वो गैप दिखता है, हेकन आशी चार्ट में वो गैप नहीं दिखता। और दूसरी चीज आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पे क्लोजिंग में फर्क होगा।
Okay sir.
देखो मार्केट क्या कह रही है, निफ्टी को अगर देखोगे 21,894 पर क्लोज हुई है, और कैंडल स्टिक चार्ट भी बोल रहे हैं 21,894 पर क्लोज हुई है। बट अगर आप हेकन आशी चार्ट देखोगे तो ये बोल रहा है 21,827 पर क्लोजिंग।
क्लोजिंग
ये फर्क क्यों है? क्या ये चार्ट गलत है? ये चार्ट गलत नहीं।
नहीं है।
अब इसके बारे में आपको सीखना पड़ेगा ये क्या बता रहा है। और दूसरी चीज क्या है, देखो हेकन आशी चार्ट क्या करता है, प्राइस को स्मूथ तो करता है, बट हमें ना क्लियर ट्रेंड भी बताता है। जब ये बीच बीच में ऐसी रेड रेड कैंडल्स बनती है ना, तो लोग कहते हैं हाय बियर आ गए मार्केट में, मार्केट क्रैश होगी यहां से, अभी तो करेक्ट हुई है, यहां से तो क्रैश पक्का है।
मार्केट क्रैश हो गई।
बट आपको यहां पर जब आप देखेंगे तो हेकन आशी क्या बोल रहा है, नहीं नहीं कोई घबराने की जरूरत नहीं है, एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड चल रहा है। जब अप ट्रेंड चल रहा होगा और जब डाउन ट्रेंड चल रहा होगा, डाउन ट्रेंड में बीच में ग्रीन कैंडल्स बनेंगी तो बोलेगा भाई ये अभी डाउनफॉल है, ठीक है।
डाउनफॉल है।
ये यहां पर अगर आप देखोगे थोड़ा पीछे करके, तो जो ये कैंडल्स में बीच में जैसे ग्रीन ग्रीन आया, वो ये ग्रीन दिखाई नहीं रहा। तो इसमें जो सीक्वेंस होता है वो सीक्वेंस साथ में रहता है। जब बीच में अगर कोई रेड कैंडल आई होगी तो मार्केट वहां पे सिग्निफिकेंटली करेक्ट हुई होगी, तो वहां पे करेक्शन ट्रिगर हुआ होगा। जैसे कि अगर हम यहाँ पर देखें डोजी जैसी कैंडल बनी है डेली टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर जाके एक आपको रेड कैंडल दिख रही है सेम टाइम फ्रेम पर। और देखो जब मार्केट एक सिग्निफिकेंट यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे एक डिप आई है, तो यहाँ पर एक डोजी जैसा बना है फिलहाल, और इस हरी कैंडल में यहाँ पे हरा बना है, बट यहाँ पर तो रेड बन गया।
एक अच्छी डिप आई है मार्केट में।
बट अब इसमें आप ट्रेड कैसे करते हो ये सीखना जरूरी है। तो अभी के लिए हम इसे कॉम्प्लिकेट नहीं करते, लोग बोलेंगे हेकन आशी सिखाना है कमेंट में तो हम सिखाएंगे, बट अभी हम सीधा टेक्निकल्स पे वर्क करते हैं। तो टेक्निकल्स अभी यहाँ पे सिर्फ चार्ट देखने से शुरू होते हैं, बट चार्ट में देखना क्या क्या होता है। चार्ट में आपको ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है कि ट्रेंड क्या चल रहा है। हेकन आशी से भी दिखता है ट्रेंड, ट्रेंड क्या चल रहा है। फिर हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस को समझना होता है कि ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या होता है। और फिर जब हम इसके कॉम्बिनेशन पे काम करते हैं फिर हम समझते हैं price action.
ओके।
तो price action मतलब प्राइस के साथ एक्शन क्या हो रहा है, मतलब विद द टाइम प्राइस का क्या एक्शन है उसे स्टडी करना, क्या चेंज आ रहा है।
क्या चेंज आ रहा है उसमें?
तो अब उस price action को सीखने तक आपको candlestick patterns, chart patterns, support resistance, trend, कम से कम इन चीजों की नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको इन चीजों की नॉलेज हो जाती है, आपको चार्ट देखना बखूबी आता है, तो आप कह सकते हो कि हाँ मुझे एक बेसिक technical analysis की नॉलेज हो गई है।
Okay sir.
यहीं से हम और चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। चार्ट को कभी भी देखा जाएगा तो देखने का तरीका क्या है। देखो हम मान लेते हैं आप किसी लड़के को देखने जाते हैं, आपके घर में मान लेते हैं आपकी कोई सिस्टर है और आप कहते हो जी मुझे इसके लिए एक लड़का देखना है, तो जब आप लड़का देखने जाओगे तो लड़के के बारे में जानोगे जानोगे, बट उससे पहले फिर आप उनके फादर के बारे में भी जानोगे कि उनका क्या बिजनेस है, कहीं जॉब करते हैं तो कहाँ जॉब करते हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
फिर आप थोड़ी फैमिली हिस्ट्री के बारे में जानना चाहोगे, देखिए दादाजी क्या करते थे, तो कम से कम इतना देखते हो ना, तो बच्चे से लेकर पापा से लेकर दादा तक देखते हो, है ना, Father, son and grandfather, तीन चीजों को आप स्टडी कर रहे हो।
बिल्कुल सर। बिल्कुल sir।
टाइम फ्रेम्स पर भी कम से कम तीन टाइम फ्रेम आपको रखने चाहिए।
ओके।
अगर आप पांच मिनट में चाहे इंट्राडे ट्रेड कर रहे हो, बट आपको पांच मिनट का चार्ट ये भी देखना चाहिए। आपको इसके साथ साथ अगर आप पांच मिनट में कोई एनालिसिस बना रहे हो तो ऐसे मत बनाइए, उल्टा चलो, पहले ग्रैंडफादर को देखो,
मतलब हायर टाइम फ्रेम पे शुरू करके लोअर टाइम फ्रेम पे।
उल्टा अगर आप इंट्राडे पर भी हो पहले पंद्रह मिनट देखो, फिर आप दस मिनट देखो और फिर आप पांच मिनट देखो। So that will be better. और इनफैक्ट मैं बोलूंगा अगर आप पांच मिनट पर ट्रेड करो, पहले आप आधा घंटा ही देख लो सीधा, आधे घंटे के टाइम फ्रेम पर आप सपोर्ट रेजिस्टेंस प्लॉट करो, वो ऑटोमेटिकली प्लॉट हो जाएंगे आपके पंद्रह मिनट पर और वो ऑटोमेटिकली प्लॉट हो जाएंगे आपके पांच मिनट।
पाँच मिनट पर।
मैं आपको करके दिखाता हूँ। सो, अभी हम आ गए आधे घंटे के टाइम फ्रेम पर। अगर मैं इस आधे घंटे के टाइम फ्रेम को लूं और मैं ज्यादा कुछ ना करूं, मैं आपको बिल्कुल बेसिक रखते हैं इसे, मैं यहां पर जाके, अभी मैं बता नहीं रहा कि सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है, मैं यहां पर एक जाके हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर देता हूं।
ओके सर.
मेरे पास मैकबुक है तो मैंने सीधा ऑप्शन एच दबाया, तो ऑप्शन बटन से एच दबा दो, अदरवाइज आप कैसे प्लॉट करते हो मैं आपको दिखाता हूँ।
एच.
यहाँ पर जाएंगे आप और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन, क्योंकि बिल्कुल नए लोग देख रहे होंगे तो मैं इस तरीके से बता रहा हूँ। आप हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे और एक मान लीजिए मैंने एक लाइन एग्जाम्पल के लिए ये मैंने यहाँ पर कहीं प्लॉट कर दी। अब मैंने जो ये प्लॉट किया, ये लाइन जो प्लॉट हो गई, अगर मैं यही इसी तीस मिनट से पंद्रह मिनट के चार्ट पे जंप कर जाता हूँ तो लाइन तो रहेंगी वहीं पे, और अगर मैं पांच मिनट पे भी जंप कर जाता हूँ तो लाइन फिर भी वहीं पे रहेंगी। बट ये वाली लाइन, ये जो लाइन आई है, ये पांच मिनट पे दिख नहीं रही थी, तो पांच मिनट पे ये क्यों लगाई गई ये नहीं समझ आया, ये तीस मिनट को देखकर लगाई गई। तो प्राइस यहां पर रिएक्ट कर सकता है, ये मुझे पता होना चाहिए था। इसीलिए हमेशा कभी भी एनालिसिस करी जाए, technical analysis, तो डिपेंड करता है कि आप कौन से टाइम फ्रेम पे ट्रेड कर रहे हो। अगर आप पंद्रह मिनट पे ट्रेड कर रहे हो तो फिर आप फोर आवर्स चार्ट और डेली टाइम फ्रेम पर भी देखो। अगर आप डेली पर जाओगे, और मैं मान लीजिए मैं डेली पर जाता हूं, ठीक है, और डेली पर जाके मैं यहां पर कुछ भी प्लॉट करूंगा तो वो मेरा ऑब्वियसली फोर आवर पे और आधे घंटे पर आ जाएगा।
यस सर.
बट सबसे पहले मेरे हिसाब से एनालिसिस शुरू करनी चाहिए डेली टाइम फ्रेम से, क्योंकि वो आपको एक बड़ा व्यू दिखाती है, एक बड़ा पिक्चर दिखाती है, है ना।
बिल्कुल।
इसका मतलब क्या है कि शॉर्ट टर्म में ट्रेंड चेंज हो सकता है, बट लॉन्गर टाइम फ्रेम पर ट्रेंड क्या चल रहा है, मार्केट ओवरऑल कहां जा रही है, समझ रहे हैं आप? एक बड़ी लहर कहां से आ रही है, छोटी लहर अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, उसे देख के मैं ये ना समझूं कि पीछे की सुनामी भी इसी डायरेक्शन में जा रही होगी, हो सकता है सुनामी मुझे खाने के लिए आ रही हो।
बिल्कुल सर।
तो छोटे टाइम फ्रेम को देखकर आप गलत डिसीजंस ले सकते हो, बट जब आप बड़े टाइम फ्रेम से छोटे टाइम फ्रेम पर जंप करते हो और फिर बिल्कुल जिस टाइम फ्रेम पर आप ट्रेड कर रहे हो तो उस टाइम फ्रेम पर आ जाते हो, you make better judgments. So this is a very first video जिसमें हमने बात करी कि भाई चार्ट क्या होता है, इसमें प्राइस और विद द टाइम कैसे कैसे मूवमेंट्स आती हैं, कैंडल स्टिक क्या बताती है, आप हॉरिजॉन्टल लाइन की क्या इंपॉर्टेंस है। अभी हमने बस हॉरिजॉन्टल लाइन बोली, बट फिर भी लोगों को बता देता हूँ, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन हमने लगाई थी ना, ये बेसिकली सपोर्ट और रेजिस्टेंस था, बट इसके बारे में हम डिटेल में समझेंगे अगली वीडियो में।
अगली वीडियो में।
तो अभी अगर आप technical analysis को डिटेल में सीखना चाहते हो, बने रहो हमारे साथ, आपको ये कॉन्सेप्ट स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, आपको दोबारा और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी technical analysis की। और जैसे मैंने बोला, अगर आपको हैकनाशी चार्ट सीखना है तो कमेंट कीजिएगा, हम वो भी आपको सिखाने की कोशिश करेंगे। सो हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर आप Stock Market में नए हैं, आपके पास Demat Account नहीं है, फ्री में जाकर अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। इस चैनल के अलावा ये हमारा एक मेन चैनल है जिसमें हमारे 10 मिलियन से ऊपर सब्सक्राइबर्स हैं, बट हमने आपके लिए कुछ नए चैनल्स भी लॉन्च करे हैं जिसमें आपको अलग-अलग ट्रेनर स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव नॉलेज दे रहे हैं, वो भी फ्री में। तो उन चैनल्स को जाकर भी आप विजिट कीजिए एंड वहां पर जाके भी आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, बट आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पर मिले और आपसे वीडियोस मिस ना हो। ये इन्फॉर्मेशन आपको एज अ कोर्स फ्री में मिल रही है, बट आपको इसकी, मैं कहूँगा जितनी रिस्पेक्ट आप लाखों रुपए देके कोई चीज़ को सीखते उतनी करते तो शायद इसकी भी कीजिए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन आपके बहुत काम आएगी। आप इस इन्फॉर्मेशन को यूज करने करके अपने पैसे बचाने भी वाले हैं और पैसे बनाने भी वाले हैं। So use this information rightly, make the notes. अगर आप नए हैं तो नोट जरूर बनाइएगा और अपना प्यार देने के लिए इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, share कर दीजिएगा मैक्सिमम फ्रेंड सर्कल में कि वो भी फ्री में जाके इन्हीं वीडियो से technical analysis को सीखें, Stock Market को सीखें। See you in the next video. Till the time you go self made and जय हिंद।
जय हिंद।